परफेक्ट शो हो चुका है ख़त्म एंड Cody Rhodes ने दिया है the rock को चैलेंज एक 1-on-1 match के लिए। शो के ऊपर हमें दिखाई देता है Cody Rhodes and Seth Rollins का सेगमेंट। ग्रेसन वॉलर होते, लेकिन इससे पहले ऑस्टिन थ्योरी welcome करते हैं ग्रेसन वॉलर को। ग्रेसन वॉलर को काफ़ी कमाल का रिएक्शन मिलता है एंड क्राउड यहाँ पर काफ़ी कमाल का रिएक्शन देता है। फिर में वो शू और फिर जो है वो शू के अंदर जो शूज़ में जो है अपना उनका ट्रेडिशन होता है वैसी चीज़ वो करते हैं। एंड इसके बाद जो है Seth Rollins को welcome करते हैं, क्राउड गाना गाता है, then Cody Rhodes आते हैं। एंड फिर इसके बाद हमें ये थिंग दिखाई देती है कि Cody Rhodes को काफ़ी अच्छा रिएक्शन मिलता है, Seth Rollins को भी। Seth Rollins कहते हैं देखो मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ, एक चीज़ है कि अब वो कुछ ही दिनों के अंदर मेडिकली क्लियर होने वाले हैं। तो ये Seth Rollins जो अनाउंसमेंट कर देते हैं, वो कहते हैं जो भी जीते EliminationChamber को वो जाएंगे रेसलमेनिया में एंड टाइटल को रिटेन करेंगे, क्योंकि वो है विजनरी, वो है रेवोल्यूशनरी सेथ फ्रिकिन रॉलिंस। फिर Cody Rhodes आते हैं और फिर Cody Rhodes माइक लेकर कहते हैं कि रेसलमेनिया के अंदर वो जो है रोमन रेंस को फेस करने ही वाले हैं। साथ ही में वो इस चीज़ की भी अनाउंसमेंट कर देते हैं कि वो कहते हैं उन्हें एक अनाउंसमेंट करनी है एंड उन्होंने the rock को चैलेंज किया है। उन्होंने कहा कि रॉक ने मुझे स्लैप किया एंड अब वो रॉक को चैलेंज कर रहे हैं एक 1-on-1 match के लिए, चाहे वो कहीं पे भी हो कभी भी हो, रॉक को अपने Cody Rhodes ने चैलेंज किया है। एंड अब देखना इंटरेस्टिंग है क्या चीज़ें आने वाले टाइम में होती हैं। एंड फिर इसके बाद जो है अपने Seth Rollins कहते हैं तुम ब्लड लाइन के अगेंस्ट 1-on-1 जा रहे हो, लेकिन ब्लड लाइन 1-on-1 singles होती नहीं है, तब तक जो है मैं तुम्हारे साथ डेफिनेटली रहने वाला हूँ जब तुम्हें साथ लगे और जब तुम्हें मदद की ज़रूरत होगी। एंड फिर इसके बाद ऑस्टिन थ्योरी माइक वगैरह छीनते सभी से ग्रेसन वॉलर से। एंड फिर जाकर वो बातें कर रहे होते हैं रॉक की तरीके से, वो कहते हैं रॉक का कैच फ्रेज यूज़ करते हैं this smell and वैसी वो चीज़ करने चलते हैं, लेकिन फिर Seth Rollins अटैक करते हैं एंड फिर Cody Rhodes कोडी कटर लगाते हैं एंड Seth Rollins अपना जो स्टॉप मारते हैं। तो ये फिलहाल कुछ चीज़ें होती हैं, सेगमेंट यहीं पर एंड होता है। एंड रॉक नहीं होते, रोमन रेंस नहीं होते, पॉल हेमन नहीं होते एंड ये कुछ सेगमेंट एंड होता है। बाकी Cody Rhodes ने चैलेंज किया है रॉक को, अब देखिए the rock का क्या इसके ऊपर रिस्पॉन्स आता है। बाकी ये सेगमेंट काफ़ी कमाल का हमें दिखाई देता है।